लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चनल्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइटिन को प्रेस करें समय नहीं था मेरे पास देवराज इसलिए मैं आपसे क्षमा अप्रार्थी हूं परंतु कारे संपन होने के बश्चात इसे मैं पुने स्वर्ग लोग प्रतिश्टित कर दूँगा ये मेरा आपसे वचन है देवराज देवराज यदि माता सीता को इस कल्प रिक्ष के आवश इसे स्वर्ग लोग से विलग नहीं किया जा सकता देवराज मुझे विलंभ हो रहा है किप्या करके इस समय आग्या की बाधा ना डाले मैं कल्प तरू ले जाने के लिए विवश हूं देवराज हनुमान हम चाहे तो एक ही पल में इस कल्प रिक्ष की दिव्यता नश्ट क हनुमान को इस कल्प रिक्ष को ले जाने दिजिए मेरे लिए एक एक शण अमूल ले है देवराज माता सीता संकट में है मैं आपको वच्चन देता हूं देवराज कि कारे संपन होने पर मैं इसे पुने लाकर आपको सौंप दूँँगा देवराज क्या सोच रहे हैं अधिक विलम होने से माता सीता के साथ कुछ भी अनर्थ हो सकता है देवराज क्रिपा करके मुझे कल्प तुरू ले जाने दीजिए आपकी बड़ी क्रिपा होगी देवराज आपकी क्रिपा होगी हाँ देवराज माता सीता की संकट में साहिता करना हमारा भी करतव्य हैं देवराज अनुमान को कलपतुल ले जाने दीजें कि ठीक है किंटो कारे पूर्ढ होते ही उसे लेकर शीग्रत शीग्रोल स्वग्लग मृतना होगा अनुमान जैसे आपकी आगिया जैसे आपकी आग़्या जै शी राम जै हुर कर दो गुरुदेव गुरुदेव अब क्या होगा मारेशी दुरुवासा के आने का समय हो रहा है और हनुमान अभी तक नहीं आए धीरज रखो पुत्री हनुमान समय रहते है अवश्या आजाएंगे मैं धीरज कैसे रखों गुरुदेव आप तो जानते हैं मारेशी दुरुवासा का क्रोध यदि हनुमान के आने से पहले वो यहां गए तो बहुत बड़ा अनर्थ हो जाएगा माता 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 गुरुदेव गुरुदेव क्या हुआ पुत्रों मारी शी दुर्वासा हमारे आश्रम के और आ रहे है क्या अब मैं क्या करूं गुरुदेव बहुत बड़ा नर्थ हो जाएगा हनुमान भी अभी तक नहीं पहुंचे मैं क्या करूं गुरुदेव मैं क्या कर स्वागत शिप शंकर आये महादेब आये महर्शी तु शिवाल में की क्या सीता ने हमारे लिए दीप भोजन की पेवस्था कर ली महर्शी सीता उसी में वेस्थ है कुछ छेन और लगेंगे क्या शिता ने हमारे लिए अभी तक दीप भोजन की पेवस्था नहीं की परन्तु हमारी छुदा तो बढ़ती ही जा रही है विलम के लिए एक शमा चाहता हूं महर्शी शमा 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 रिशिवाल में की आपको ग्यान है कि हमारे शब्द कोष्ट में शमा शब्द ही नहीं है क्या सिता को हमारे ख्रोध का ज्यान नहीं है उसने तो कहा था कि तो घड़ी पस्चाथ हमारे भोजन की ब्यवस्था करेगी ये विलम केव रिशिवाल में की केव महर्शी दिव्य भोजन बनाने में कुछ तो समय लगेगा तो आप हमसे अनरगर बाते कर रहे हैं रिशिवाल में की आप हमारा समय नश्ट कर रहे हैं मुझे तो लगता है देवी सिता ने हमारे लिए भोजन तयार ही नहीं किया कहा है सिता देवी सिता हमारे समक्ष आओ श जए शिप्शंकर जए महादेव जए शिप्शंकर जए महादेव सीथे तुम्हारा ये भैभीत मुखमंडल हमें आभास दे रहा है कि तुम हमारे लिए दिव्य भोजन प्रस्तुत करने में असमर्थ रही महारीशी मैं शमा चाहती हूं इस बिलम के लिए आपकी इच्छा अनुसार दिव्य भोजन का प्रबंध करने का मैं प्रयतिन कर रही हूँ सीथा तुमने अकारण ही हमारे क्रोध को प्रज्वलित किया है क्या तुम्हें ग्यात नहीं कि असत्य संभाशन से हमारा क्रोध भड़क उड़ता है और हम अपने वस ने बहर हो जाते हैं क्रोध शान्त कीजिए महरूषी हमारी परिस्तिती बर भी विचार कीजिए यदि परिस्तिती ऐसी थी तो हमें धिव्य भोजन कराने का वचन ही क्यों दिया सीथा हमारे क्रोध की जॉअला भड़क उठी है शांत महारिशी शांत शमा महारिशी शमा अब यह स्वांग रचाना बंद करो सिते रुद्रावता रिशी दुर्बासा के रौधर रूप से परिचय नहीं हुआ तुम्हारा अभी तक बढ़ा नहीं शमा महारिशी शमा बढ़ा खदो पी नहीं जिस रिसी दुर्बासा के क्रोध की ज्वाला में जलकर तीनों लोग भस्म हो सकते हैं उसके साथ असत्य संभासन करके तुमने हमारे क्रोध की ज्वाला को भरका दिया है सीते आज हमारे क्रोध से तुम्हें कोई नहीं बचा सकता कोई नहीं बचा सकता जये शिवशंकर जये मेरे श्राप के भैसे भाग गई हो तुम सीते तुम कहीं भी छुप जाओ परन्तु तुम्हें मेरे श्राप से कोई नहीं बजा सकता हनुमान माता ये कल्प पुर्विक्ष है इसे मैं स्वर्ग लोग से लेकर आया हूँ इससे आप जो भी मांगेंगे ये आपको प्रदान करेगा माता इससे आप रिशी दुर्वासा के लिए देवे भोजन भी प्राफ्त कर सकती हैं ये लीजे माता ये लीजे शेग्रे रिशी दुर्वासा के लिए देवे भोजन प्राफ्त कीजे माता तुम धन्यों अनुमान तुम धन्यों शांत रिशिवर शांत आपके भोजन की व वस्था हो चुकी है, आये, जाए श्रीवशंकर, आये, आये, जाए श्री राव, जाए श्री राव, जाए मादा, शीक देशी दुरुवासा को भोजन करवाईए, जाए श्रीवशंकर, जाए महादेव, मेरी प्रतिक्षा की सीमा अब समाफ्त हो गई है, मैं जा रहा हूँ, रिशिवर, रुकिये, ये देखिये, भोजन की व्यवस्था पूर्ला हो चुकी है, ये देखिये, रिशिवर, विलम के लिए मैं शमा चाहती हूँ, माता, माता, इदर आईए, रिशिवर, बोजन ग्रहन करने की किर्पा कीजिए, जे शिवशंकर, जे महादीब, जे शिवशंकर, जे महादीब, जे शिवशंकर, जे महादीब, ये तो सचमुच तिव्व भोजन है, ये प्रिथिवी लोग का नहीं है, अवस ही देवी सीता ने किसी और से सहायता ली है, लीचिये, प्रिशिवर, बोजन आपकी च्छानुसार है ना, ठीक है, कें तो, रिशिवर, बोजन में कोई तुरूटी रह दी है क्या, कोई तुरूटी नहीं है, जै शिवशंकर, जै महादेव, प्रणाम, प्रणाम रिशिवर, रुद्र अवदार दुरुवासा को रुद्र अंश हनुमान का प्रणाम, हनुमान, अब समझ में आया, इन सब किरिया खलापों के पीछे तुम्हारा ही हाथ था, नहीं रिशिवर नहीं, एक पुत्र का, अपनी माता के लिए, पुत्र, माता, काण पुत्र, काण माता, हनुमान एक पुत्र, तथा देवी सीता मेरी माता, क्योंकि प्रतेक माता का ये अधिकार है कि संकट के समय अपने पुत्र से सहायता मांगे और प्रतेक पुत्र का ये करतव वे है कि संकट के समय अपनी माता की सहायता करे परन तु क्या तुम्हें नहीं लगता कि मेरे साथ छल किया गया है रिशी दुर्बावसा के साथ नहीं रिशीवर मुझे तो अप्रत्यक्ष रूप से आपकी सेवा करने का सुफसर मिला है रिशीवर रिशीवर आप तो महान हैं तेजस्वी हैं करुणा के सागर है आप ही मुझे बताएं क्या किसी असहाय अबला नारी को संकट के समय में संकट में डालना क्या उचेत है पताएं रिशीवर मैं जानता था कि आपका उत्तर भी नहीं में होगा क्योंकि आप भी मेरी ही भानती रुद्र अवतार है और भगवान रुद्र के अवतार किसी असहाय को संकट में डाली नहीं सकते रिशिवर अब हनुमान आपसे हाथ जोड़ कर विनती करता है कि अब ये क्रोध त्याग कर शान्त हो जाएए और मेरी माता को आशीरवा दीजे आशीरवा दीजे रिशिवर बता सीथा आए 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 दुर्शिवर एंः आशीरवा दीजे एक रोध त्याग दीजे रिशिवर आशीरवा दीजे जैशिव्शंकर I go passado the other me other हनुमान तुम सच मुझ संकत मोचन हो संकत मोचन ढआए हनुमान जैह हनुमान